चलो तो अभी फिलहाल के लिए दर्शकों को बता दिया जाए कौन कौन से इवेंट्स हैं जो वो देख सकते हैं। अगर आप एक BGMI Esports लवर हैं, ईएसएल हो रहा है 16, 17, 18, आईकू का हो रहा है 22, 23, 24, स्काई का ऑनलाइन इवेंट है जो कि हो रहा है तुम्हारा 28 से लेकर 10 तक, और तुम्हारा BGIS जो कि हो रहा है, सारे ऐड होते हैं उसमें। अच्छा, ऑलरेडी जिसके प्राइस पूल रिवील्ड हो चुके हैं वो सा, वो सवाल ये है कि अगर BGIS इस बार होता है, ठीक है, ऑब्वियसली होगा BGIS, कैसी बातें कर रहा हूँ, <laughs> BGIS होगा, और अगर मैं गलत नहीं हूं तो तुम लोग मेरे को <clears throat> आना एक महीने बाद नहा धो के आना, ठीक है। तो मैं तुम लोगों से ये कह रहा हूं कि अगर BGIS में सोचो अभी जो थर्ड पार्टी टूर्नामेंट्स हो रहे हैं उन थर्ड पार्टी टूर्नामेंट्स के विनर्स को BGIS में क्या इनवाइट किया जा सकता है, क्योंकि बहुत सारी टीम है जो <laughs> बहुत सारी टीम्स हैं जो ऑफिशियल में उतना अच्छा नहीं खेल पाए, जो ऑफिशियल में बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं खेल पाए, पर थर्ड पार्टीज में एक्चुअली में वो बहुत अच्छा खेलते हैं। जैसे फॉर एन एग्जांपल अगर मैं बताऊं तुम लोग को, जैसे नहीं नहीं नहीं, अबे क्यों नहीं भाई साहब, BGMI का BGMI इकोसिस्टम का हिस्सा है थर्ड पार्टी टूर्नामेंट्स। तो अगर BGMI इकोसिस्टम का थर्ड पार्टी।